राज्य के सरकारी विद्यालय भी अब निजी विद्यालयों से कम नहीं है। बात शिक्षा की गुणवत्ता की हो या फिर जरूरी संसाधनों की, हाल के वर्षों में इस पर केंद्र और राज्य सरकारों द्वारा काफी फोकस किया गया है। लगातार इसमें उत्तरोत्तर सुधार भी हुआ है। बावजूद इसके ये एक कड़वी सच्चाई है कि अपेक्षित रूप से न ही विद्यालयों में छात्रों की संख्या बढ़ी है और न ही ड्रॉप आउट रुके हैं। इसी को ध्यान में रखते हुए झारखंड सरकार की स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने आज SeetiBajao_SchoolBulao अभियान चलाया। इस दौरान बच्चों ने पंक्तिबद्ध होकर सीटी बजाते विद्यालय के नजदीकी मोहल्लों का भ्रमण किया और छात्रों और उनके अभिभावकों को इस दिशा में जागरूक करने की कोशिश की।
और जो भी पेरेंट्स सोचते हैं कि ये अब सरकारी स्कूल है, यहाँ नहीं भेजेंगे, नहीं भेजेंगे एडमिशन करवा के, वैसा कुछ नहीं। अब हम लोग का स्कूल एसओई स्कूल बन चुका है।
फिर बहुत सारे पेरेंट्स को हम लोग मोटिवेट किए तो इससे बहुत अच्छा रिस्पांस मिला हर तरफ से।
नजदीकी मोहल्लों का भ्रमण कर लौटे बच्चे आत्मविश्वास से भरे हुए थे। बच्चों ने कहा कि उनकी मेहनत जरूर रंग लाएगी और कल से ही उनके विद्यालय में साथियों की संख्या बढ़ेगी।
इस मोटिव से देखा जा रहा है कि हम लोग का मेहनत सफल हुआ है और कल से जो विद्यार्थी नहीं आ रहे हैं वो भी आएंगे।
बहुत सारे बच्चे जो जो मतलब स्कूल आने के लिए उत्साहित नहीं थे वो सब उत्साहित हो गए हैं और बहुत सारे बच्चे आए भी हैं।
अभियान को लेकर विद्यालय के शिक्षक भी काफी सजग और उत्साहित दिखे। शिक्षकों ने कहा कि अब उनके सरकारी विद्यालय भी किसी मायने में निजी स्कूलों से कमतर नहीं है। ड्रॉप आउट का कारण उन्होंने जागरूकता की कमी को बताया।
एक्चुअली अभी जो हमारे जो एसओई विद्यालय बन गए हैं ना, उन लोग को कितना भी माता पिता लोग को पीटीएम करवाइए, कितना भी हम लोग अपने स्तर से बहुत समझाने की कोशिश करते हैं, मगर फिर भी वो लोग मतलब उतना सुनते नहीं और ध्यान नहीं देते हैं बच्चों के प्रति। तो फाइनली ये जो गवर्नमेंट ने जो इनिशिएटिव उठाया ना, SeetiBajao_SchoolBulao, ये सबसे अच्छा इनिशिएटिव था।
थे कि आप अपने बच्चों को स्कूल भेजिए समय पे और हमारी उपस्थिति जो कम है थोड़ी स्कूल की उसको बढ़ाइए।
शिक्षा समाज की रीढ़ होती है। शिक्षा का प्रकाश फैलाए बिना समाज के विकास की कल्पना भी नहीं की जा सकती। उम्मीद की जानी चाहिए कि सीटी की यह आवाज ड्रॉप आउट बच्चों को विद्यालय तक जरूर खींच लाएगी। रांची से अवधेश गौतम की रिपोर्ट।